नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुनीता प्रजापति, लेकर आई हूं अपना शो जासूस या जर्नलिस्ट। दोस्तों, आज हम एक ऐसे केस के बारे में बात करने वाले हैं जो महिला हिंसा से जुड़ी हुई है। जी हाँ, उत्तर प्रदेश में आपको महिला हिंसा से जुड़ी हुई हर रोज़ कोई ना कोई कहानी देखने, पढ़ने या सुनने को मिल जाएगी। तो उत्तर प्रदेश के महोबा जिला से ऐसा ही कुछ केस लेकर के आई हूँ मैं आपके साथ। तो पूरी कहानी देखने और सुनने के लिए बने रहिए मेरे साथ जासूस या जर्नलिस्ट पर। आपको बता दें कि यह मामला छः महीना पहले का है। जब लड़की स्कूल जाती थी तो गांव के निशांत और जीतू उस लड़की को छेक लेते थे और कमरे पर ले जाते थे, जहां पर उसके साथ बारी बारी से बलात्कार किया जाता था। लड़की का पेट दिखने लगा। इस तरह से पूरे गांव में तरह तरह की चर्चाएं होने लगी। मई 2019 को परिवार वालों ने लड़की की डॉक्टरी परीक्षण करवाई, जहां पर लड़की की गर्भवती होने की बात कही गई। इस पूरे मामले को लेकर जब माता-पिता ने लड़की से पूछा तो लड़की ने निशांत राजपूत और जीतू यादव के ऊपर जबरदस्ती बलात्कार करने के आरोप लगाए।
हम स्कूल से छुट्टी से आते गली पर निशांत जीतू पकड़ लिया था ज़बरदस्ती से और कमरे पे निशान के लिए गए थे और कहते दोनों लोग गंदा काम करे करते और कहते कि बताएँगे कोई खेता मम्मी पापा को तम है जान से मार डालेंगे।
इस पूरे मामले को लेकर जब हमने गोपनीय तरीके से रिपोर्टिंग की तो हमें पता चला कि निशांत और जीतू अमीर बाप की औलाद हैं। सारा दिन गांव में घूम घूम कर आवारागर्दी करते थे। लड़की की उम्र तेरह साल थी। लड़की के माता-पिता सारा दिन मजदूरी के लिए बाहर चले जाते थे। घर में लड़की और उसके छोटे भाई बहन रहते थे। लड़की थोड़ी सी कमजोरी दिमाग की भी बताई जा रही थी, जिसके चलते परिवार वाले उस पर ज़्यादा ध्यान भी नहीं देते थे। इसी दिमाग कमजोरी का निशांत और जीतू ने बड़ा फ़ायदा उठाया। लड़की का हर रोज़ एक तरह से अपहरण कर उसके साथ बलात्कार कर घटना का अंजाम देते थे। साथ ही उस बच्ची को डरा धमका करके बोला जाता था कि अगर किसी से यह बात बताई गई तो उसको और उसके परिवार वालों को जान से मार दिया जाएगा, जिसके चलते लड़की डर और सहम गई और यह बात किसी को नहीं बताई। पीड़ित परिवार के अनुसार जब इस पूरे मामले को लेकर के दूसरे पक्ष यानी निशांत और जीतू के घर पहुंचे तो उस परिवार ने पीड़ित परिवार को बुरी तरह से गाली गलौज की और जान से मारने की धमकी भी दी।
पीड़ित परिवार पुलिस की चौखट पर पहुंचा और चरखारी कोतवाली में मुकदमा लिख कार्रवाई करने की मांग की, पर निशांत और जीतू के पिता ने वहां पर दो लाख रुपए दे दिए, जिसके चलते पुलिस भी बच्ची का अबॉर्शन करवाने की सलाह देने लगी। इतना ही नहीं, पीड़ित परिवार को दूसरा पक्ष अबॉर्शन करवाने के लिए उरई लेकर भी गया, जहां पर ज़्यादा दिन का गर्भ होने की वजह से डॉक्टर ने अबॉर्शन करने से मना कर दिया। पीड़ित परिवार ने यह भी बताया कि जब वो लोग वापस आ रहे थे तो रास्ते में उन्हें मारने की कोशिश भी की गई, पर वह गाड़ी से नीचे नहीं उतरे। इस पूरे मामले को लेकर के पीड़ित परिवार महोबा एसपी की चौखट पर न्याय मांगने की गुहार लगाई। महोबा एसपी के अनुसार महोबा कोतवाली में मुकदमा पंजीकृत तो किया गया, पर अभी भी पीड़ित परिवार बुरी तरह से परेशान है। महोबा एसपी के अनुसार चरखारी कोतवाली में 24 मई को धारा चार सौ बावन, तीन सौ छिहत्तर डी, पाँच सौ चार, धारा चार पाँच सौ एक अधिनियम के तहत मुकदमा पंजीकृत किया। पुलिस ने बच्ची की डॉक्टरी परीक्षण कर कार्रवाई करने पर जुट गई। 25 तारीख को पुलिस ने दोनों अपराधियों को पकड़ जेल भी भेज दिया। सोचने वाली बात यह है कि इतनी कार्रवाई होने के बावजूद भी पीड़ित परिवार चैन की नींद नहीं ले पा रहा है। विपक्षी पार्टी लगातार पीड़ित परिवार पर राजीनामा का दबाव बना रहा है। रात दिन उनके घर पहुंचकर जान से मारने की धमकी दे रहा है, जिसके चलते पीड़ित परिवार अपना गांव छोड़कर दूसरे गांव में रहने के लिए मजबूर है। तो आपने अपना गांव क्यों छोड़ा है?
हमें धमकी दे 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 कि मतलब इते रहना पास आओ गाँव में। गाँव में सारे रहे तो जान से मार दें। दो लोग सो आए थे, पहले आए थे चार से दस लोग। कहते राजीनामा करो, का नहीं करो। हमें हमारी जान पर खतरा है सर, अगर हम उतरे हैं तो हमारे बच्चों के खतरा है।
पीड़ित परिवार ने बताया कि जिस दिन से मुकदमा लिखाया गया है उस दिन से पुलिस भी उनकी कोई सहायता नहीं कर रही है। पुलिस पीड़ित परिवार का साथ छोड़कर अपराधियों का साथ दे रही है, जिसके चलते अपराधियों के हौसले बुलंद हो रहे हैं। पीड़ित परिवार डर की वजह से मजदूरी करने के लिए बाहर नहीं जा पा रहा है, क्योंकि उन्हें डर है कि कभी भी विपक्षी पार्टी उन पर किसी भी तरह का हमला कर सकती है। उन्हें जान माल का खतरा है, जिसके चलते पूरा परिवार डरा सहमा हुआ है। इतना ही नहीं, पीड़ित परिवार को इसके अलावा भी एक चिंता सता रही है। उन्हें चिंता है कि अगर उनकी बच्ची बच्चे को जन्म देती है तो वह किसका वारिस कहलाएगा, कौन करेगा उसकी परवरिश।
हमारी बिटिया को तो वह बात हो ही गई अब पूछ ले बच्चे बना रहे सुकारा के लिए बताओ तो मैं।
इस पूरे मामले को लेकर जब महोबा पुलिस से बात की गई तो वह कुछ भी बोलने से इनकार कर रही है। महोबा पुलिस नाबालिग बच्ची होने का हवाला देकर अपना पल्ला झाड़ रही है।
ऐसे में एक बड़ा सवाल उठ रहा है, क्या उस पीड़ित परिवार को अपने गांव में रहने का हक मिल पाएगा, जहां पर हमारी सरकार महिला सुरक्षा की बात कर रही है, एंटी रोमियो टीम गठित कर रही है। ऐसे मामलों पर ना ही पुलिस सख्त नज़र आ रही है और ना ही एंटी रोमियो टीम का कहीं पता चल रहा है। इस पूरे मामले को लेकर महोबा पुलिस का चुप्पी साधे रहना एक बड़ा सवाल खड़ा करता है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जासूसी भरी कहानी। अगले एपिसोड में हम फिर से हाजिर होंगे एक नए केस के साथ। तो तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।